अभी के इस वीडियो पर हम लोग यहाँ पर देखेंगे कक्षा 8 का अध्याय 2 जो है वे हमारा है वर्ग और वर्गमूल। तो इसके यहाँ पर जितने प्रकार के एमसीक्यू टाइप के क्वेश्चन है सभी क्वेश्चंस आपको मैं यहाँ पर बताऊंगा। चलिए वीडियो को देर न करते हुए शुरू करते हैं। यदि आप चैनल पर नए चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं और इस वीडियो को लाइक कर दें। और चैनल में बहुत सारा यहाँ पर वीडियो आपका पहले से ऑलरेडी पड़ा हुआ है, तो आप सभी वीडियो को देखिएगा तो आपका तैयारी बहुत ही बेहतरीन होगा। यहाँ पर देखिए हमारा पहला प्रश्न जो है एक नंबर, और एक नंबर प्रश्न हमारा है जीरो पॉइंट कितना है, जीरो पॉइंट टू फाइव का वर्गमूल पूछा गया है, ठीक है। तो देखिए सिंपल आपको मैं यहाँ पर बताता हूँ इसका वर्गमूल। तो जब भी हमारा जीरो पॉइंट कुछ रहे तो इसको निकालने का सिंपल तरीका जीरो लिखिएगा, पॉइंट लिखिएगा, और इधर हमारे कितना टू फाइव, तो दशमलव के बाद एक एक करके पढ़ते हैं। ऐसे आपको यहाँ पर पता है कि पच्चीस का वर्गमूल जो है हमारे कितना होगा, पाँच होगा, क्योंकि पच्चीस पच्चीस होता है, ठीक है। तो सिंपली यहाँ पर निकल गया जीरो पॉइंट फाइव जो है वे हमारे कितना है, इसका वर्गमूल हो गया। और वर्गमूल निकालने का तरीका भी आप जानते हैं, दो प्रकार से निकाल सकते हैं। तो हम लोग वर्गमूल विधि द्वारा, जो कि हम लोग यहाँ पर पच्चीस का निकालेंगे इस प्रकार से, या फिर हम लोग अभाज्य गुणनखंड करके निकाल सकते हैं, जो कि आपको यहाँ पर पता है। तो यहाँ पर हमारे कितना होगा जीरो पॉइंट फाइव, जैसे कि आपसे यहाँ पूछा रहा था जीरो पॉइंट वन सिक्स का बताइए, तो इसका हमारा होता सोलह का, इसका कितना होता है हमारा चार होता है, चार चार सोलह, जीरो पॉइंट फोर हो जाता। तो इस प्रकार से यहाँ पर हमारा ऑप्शन नंबर सी जो है हमारे यहाँ पर क्या हो जाएगा, हमारा ऑप्शन नंबर सी जो है ये हमारा बिल्कुल क्या होगा, ऑप्शन नंबर सी यहाँ पर हमारा सही है, ठीक है। चलिए अगला प्रश्न को देखते हैं। अगला प्रश्न देखिए दो नंबर, और दो नंबर हमारा प्रश्न बोला गया है, दो नंबर प्रश्न हमारा है इकतीस दशमलव तीन छः, ये हमारा इकतीस दशमलव तीन छः, इसका आपको क्या पूछा, वर्गमूल पूछा गया है, ठीक है। तो सिंपल तरीका देखिए, इसको निकालने का आपको मैं बहुत ही अच्छे तरीका बताता हूँ। यहाँ पर हमारा है इकतीस दशमलव तीन छः, दशमलव का आप उड़ा दीजिए तो नीचे आएगा एक, दशमलव के बाद दो अंक, तो सिंपल बैठा दीजिए दो अंक, इतना आप लोग कर सकते हैं, ठीक है। उसके बाद देखिए यहाँ पर देखिए, यहाँ पर हमारा आ गया तीन हजार एक सौ छत्तीस और नीचे कितना है एक सौ। अब बारी बारी से आप लोग ना यहाँ पर निकाल दीजिए, जैसे कि समझिए यहाँ पर हमारा जो है वे हमारा है तीन हज़ार एक सौ छत्तीस, इसका आप पहले वर्गमूल निकाल दीजिए। और वर्गमूल निकालने का तरीका अभाज्य गुणनखंड से भी निकाल सकते हैं और वर्गमूल विधि द्वारा भी निकाल सकते हैं। आपको जो सा विधि अच्छा लगे आप उस विधि से बना सकते हैं। जैसे मैं यहाँ पर अभाज्य गुणनखंड विधि भी करूँ तो पर भी उतना ही आएगा, वर्गमूल वाला निकालूँ तो पर भी उतना। वर्गमूल वाला से क्या निकलता है, थोड़ा जल्दी निकलता है, तो उसी प्रकार से हम लोग वर्गमूल वाला विधि से निकाल देंगे। तो देखिए इकतीस जो ये किसी का वर्ग में है क्या, ये किसी का वर्ग में नहीं है, तो हम लोग यहाँ पर क्या लेंगे, पाँच पचे पच्चीस ले ले सकते हैं। तो यानी कि इसका हम लोग यहाँ पर ले सकते हैं पाँच का वर्ग यदि ले लेंगे हम लोग तो कितना आएगा, पचे पच्चीस हो जाएगा। और यहाँ पर हमारा कितना बचेगा, तो सिंपल जो है यहाँ पर हमारा बचेगा एक से छः नहीं घटे, ऐसे मांगे ग्यारह हो गया, ग्यारह से छः गया तो ग्यारह से पाँच गया तो कितना बचा, छः बच गया। और यहाँ पर हमारा ये क्या आ जाएगा, कट जाएगा। अब देखिए यहाँ पर दो गो निकल, दो गो उतरता है, आपको भी पता है यहाँ पर, तो यानी कि यहाँ पर हमारा उतर जाएगा छः सौ छत्तीस उतर जाएगा, ठीक है।
तो ये हमारा यहाँ पर हुआ। अब देखिए छः सौ छत्तीस हुआ। अब यहाँ पर जो भी संख्या हम लोग लिखते हैं उसी को कहते हैं जोड़ते हैं, तो यानी कि पाँच पाँच कितना हो जाएगा, दस हो जाएगा, ठीक है। अब देखिए दस के बगल में आप क्या लिखिएगा, जो लिखिएगा उसी से गुना करना है और आपको जो है इतना लाना होगा, यदि नहीं आएगा तो कम लेंगे। तो चलिए आपको मैं बताता हूँ, यदि आप लोग दस के बगल में छः रखिए और छः से गुना कर दीजिए तो हमारा आएगा छः छः छत्तीस, हाथ में रहेगा तीन, छः को जीरो से गुना करेंगे जीरो हो जाएगा और हाथ वाला तीन यहाँ उतर जाएगा, छः एकम छः, देखिए छः सौ छत्तीस आया। तो मतलब यहाँ पर यदि हम लोग छः रखें, जो रखेंगे उसी को यहाँ पर जोड़ते हैं हम लोग, है ना। छः और छः कितना हो जाएगा, छः और छः जो है वे हमारा हो जाएगा बारह, तो बारह का कितना दो उतरेगा, हाथ में कितना रहा एक रहा, तो एक उतर गया, इधर एक उतर गया। आखिर इधर हमें कोई मतलब नहीं है, हम लोग यहाँ पर छः बैठा तो यहाँ पर भी छः बैठाएंगे, छः बैठाने से हमारे कितना है छः सौ छत्तीस आ गया था, तो यानी कि इसका हमारा वर्गमूल जो है छप्पन निकल गया, ठीक है। यहाँ पर आप लोग वर्गमूल भी निकालना सीख गए। अभाज्य गुणनखंड द्वारा भी करेंगे, अभाज्य गुणनखंड कीजिएगा, जोड़ा निकालिएगा, जो हमारा होगा वही वर्गमूल हो जाएगा बाहर निकाल करके, ठीक है। तो यहाँ पर कितना आया छप्पन आया। अब आप लोग देख सकते हैं यहाँ पर छप्पन आया, इसका मतलब इसका वर्गमूल कितना आया हमारा, ऊपर वाला कितना आया छप्पन आया, और नीचे वाला एक सौ का तो आपको पता है दस होता है, एक सौ का पता है दस होता है, यानी कि छप्पन बटा दस हो गया। अब इसे अब डिवाइड कर दिए तो यहाँ पर एक जीरो है, एक के बाद पॉइंट बैठा दीजिए, पॉइंट बैठा दीजिएगा तो यहाँ पर जो है हमारे कितना आ जाएगा five point five point six आ जाएगा। अब आप लोग बताइए फाइव पॉइंट सिक्स जो है कहाँ पर हमारा फाइव पॉइंट सिक्स है, तो आप लोग देख सकते हैं यहाँ पर भी ऑप्शन नंबर सी में हमारे क्या है फाइव पॉइंट सिक्स है, जो कि ये वाला। देखिए आपको मैं समझा समझा कर बताया, इसीलिए थोड़ा सा लेट लगा, यदि आप लोग अभी बनाइएगा तो आपका जो है तुरंत यहाँ पर बन जाएगा हमारा ऑप्शन नंबर सी हमारे क्या है यहाँ पर बिल्कुल सही है, ठीक है। चलिए अगला प्रश्न को हम लोग देखते हैं। अगला प्रश्न हमारा देखिए तीन नंबर, तो ये रहा हमारा तीन नंबर प्रश्न, जो कि यहाँ पर हमारा कहा गया है एक सौ इक्कीस का वर्गमूल निकालिए। देखिए एक सौ इक्कीस जो है ये तो आपको सीधा पता है कि एक सौ इक्कीस का वर्गमूल आपको कितना निकलेगा, आप लोग याद भी किए हैं। एक सौ इक्कीस का ग्यारह का, देखिए ग्यारह का ग्यारह का स्क्वायर कीजिएगा तो हमारे कितना आएगा एक सौ इक्कीस आएगा। मतलब एक सौ इक्कीस का यदि आप लोग वर्ग कीजिएगा, वर्गमूल निकालिएगा तो ग्यारह आएगा, सिंपल भाषा, तो ग्यारह हो गया। ग्यारह यहाँ पर क्या है तो डायरेक्ट निकल गया हमारा option number, option number D में आपका लिखा गया ग्यारह, तो ये हमारे यहाँ पर क्या हो गया सही हो गया, जो कि आप लोग देख सकते हैं, ठीक है, ग्यारह हमारा। चलिए अगला क्वेश्चन देखिए चार नंबर, तो चार नंबर प्रश्न हमारे यहाँ पर है, जो कि आप लोग प्रश्न में यहाँ पर देख सकते हैं। चार नंबर हमारा प्रश्न है एक सौ छियानवे, ठीक है। तो एक सौ छियानवे ये भी आपको सिंपली बात पता है, एक सौ छियानवे जो है किसका आ, किसका वर्ग है हमारा, तो एक सौ छियानवे जो है चौदह का वर्ग है, मतलब एक सौ छियानवे का वर्गमूल कितना आएगा चौदह आएगा। सिंपल तरीका, जैसे चौदह चौदह को गुना कीजिए आप लोग तो कितना आएगा एक सौ छियानवे, मतलब कहने का मतलब है कि चौदह का स्क्वायर कितना होता है एक सौ छियानवे होता है। तो एक सौ छियानवे का यदि आप लोग वर्गमूल निकालिएगा तो हमारे कितना आएगा चौदह। तो बताइए कौन सा ऑप्शन यहाँ पर सही हो गया, ऑप्शन नंबर जो है सी हमारे क्या हो गया सही हो गया।
चलिए अगला प्रश्न देखिए, अगला प्रश्न हमारा पाँच नंबर को देख लेते हैं। देखिए पाँच नंबर ये सब ना आप लोग ना याद रखिएगा, कम से कम जो है, कम से कम जो है आप लोग बीस तक जो है वर्गमूल ये आपको याद रखना, वर्ग उसके याद रखना है, ठीक है। चलिए तो यहाँ पर देखिए तीस तक याद रखिएगा तो बहुत अच्छा होगा आपके लिए। देखिए यहाँ पर बोला गया है हमारा एक सौ छियानवे, ये तो हो गया हमारा पाँच नंबर बोला गया तीन सौ चौबीस का वर्गमूल होगा, तो तीन सौ चौबीस का भी अठारह का, अठारह का स्क्वायर कितना होता है, तीन सौ चौबीस होता है सिंपल। तो आपको पता चलिए इसका वर्गमूल कितना होगा, अठारह होगा। बोलिए कौन सा ऑप्शन होगा, ऑप्शन नंबर डी यहाँ पर जो हमारे क्या है बिल्कुल सही है, ठीक है। चलिए अगला प्रश्न को देख लेते हैं। अगला प्रश्न यहाँ पर देख सकते हैं आप लोग छः नंबर, और छः नंबर देखिए प्रश्न हमारे क्या है, छः नंबर यहाँ पर प्रश्न आपको बोला गया है कि नौ सौ का वर्ग वर्गमूल बोला गया है, ठीक है। तो देखिए सिंपली नौ सौ यहाँ पर है, तो सबसे पहले तीन का बताइए, तीन का कितना मतलब तीन का वर्ग कितना होता है, नौ होता है, तो मतलब यहाँ इसका तीन हो जाएगा, और डबल जीरो मतलब डबल जीरो तो डबल जीरो रहेगा तो एक जीरो यहाँ उतरेगा, मतलब सिंपल आपको पता चलेगा हमारे कितना हो जाएगा, तीस हो जाएगा, डायरेक्ट निकलेगा। यदि यहाँ पर हमारा रहता है इक्यासी और डबल जीरो रहता है तो बताइए ये जो है इसका वर्गमूल कितना होता, तो इक्यासी जो है किसका हमारा वर्ग है, नौ का, और दो गो जीरो का मतलब यहाँ कितना, एक गो जीरो बैठेगा। यदि यहाँ चार गो जीरो रहता तो फिर यहाँ पर दो गो जीरो बैठता, मतलब इस प्रकार से। तो आप लोग यहाँ समझ चुके कि नौ सौ का वर्गमूल हमारे कितना होगा, तीस होगा। बोलिए कौन सा option, option number C, option number B जो है यहाँ पर बी में तीस लिखा गया है, तो बी वाला ऑप्शन हमारे क्या सही है, ठीक है। चलिए अब हम लोग अगला प्रश्न को देखते हैं। अगला प्रश्न देखिए, अब हमारा सात नंबर प्रश्न आ रहा है, ठीक है। ये देखिए अब नीचे वाला प्रश्न जो है हमारा सात नंबर प्रश्न है। चलिए अब इसे भी हम लोग देख लेते हैं सात नंबर प्रश्न को। तो आप लोग यहाँ पर देख सकते हैं हमारा सात नंबर प्रश्न, और रुकिए थोड़ा सा, हाँ देखिए सात नंबर प्रश्न देखिए हमारा यहाँ पर है कि एक हज़ार सात सौ चौंसठ इसका वर्गमूल पूछा गया है, एक हज़ार सात सौ चौंसठ का, ठीक है। तो सिंपली आप लोग यहाँ पर निकाल दीजिए एक हज़ार चार सौ चौंसठ इसका वर्गमूल आप लोग निकाल दीजिए। चलिए फिर से देखिए वर्गमूल निकालेंगे तो क्या बनता है, इकाई अंक से इधर से हमारा जोड़ा बनता है, ठीक है। तो यहाँ पर देखिए सत्रह क्या किसी का वर्ग में है, सत्रह तो किसी का वर्ग में नहीं, लेकिन उससे कम क्या है, सोलह है, सोलह जो चार के वर्ग में है, तो हम लोग सिंपली यहाँ चार लिख देंगे, चार चार कितना जाएगा सोलह बचेगा, एक जोड़ा इधर उतर जाएगा चौंसठ हो जाएगा, और जो भी इधर लिखे उसको हम लोग क्या करते हैं यहाँ पर जोड़ते हैं, चार चार कितना हो जाएगा सोलह, चार चार आठ हो जाएगा, कितना हो जाएगा आठ। अब देखिए आठ हो गया जोड़ करके, यहाँ पर थोड़ा सा आपको जगह छोड़ना है, चार चार कितना हुआ आठ। अब आठ के बगल में आपको क्या चीज़ लिखिएगा कि हमारा एक सौ चौंसठ आ जाए, ठीक है, एक सौ चौंसठ आ जाए। तो बताइए यहाँ पर यदि मैं आठ के बगल में, आठ के बगल में यदि मैं यहाँ पर रखूँ, यदि दो रखता हूँ, आठ के बगल में कितना रखता है दो रखता हूँ, जो रखता हूँ उसी को गुना करना होगा, दो दूनी कितना होगा चार, और आठ दूनी कितना होगा सोलह। देखिए दो रखने से आ रहा है, मतलब यहाँ पर आपको दो लिखना होगा, यहाँ पर दो लिखे तो ऊपर भी दो लिखना होगा, और यहाँ पर जो चीज़ लिखे उसी को क्या करेंगे जोड़ेंगे हम लोग, है ना। तो यहाँ पर हमारे कितना दो दो चार हो गया, और इधर आठ हो गया, इधर थोड़ा सा जगह छोड़ना है, यदि हम लोग आगे भी बनाएंगे तो यहाँ पर काम लगेगा अभी। तो आ गया था हमारा एक सौ चौंसठ, ऐसे तो यहाँ पर बन गया हमारा कितना आया बयालीस आया।
मतलब एक हज़ार सात सौ चौंसठ का वर्गमूल कितना आएगा, बयालीस। अब बताइए यहाँ पर बयालीस कौन सा ऑप्शन में है, बयालीस जो है अभी हमारा पहला ऑप्शन में ही है बयालीस, तो यानी कि पहला वाला ऑप्शन सही हो गया, ठीक है। चलिए अगला प्रश्न देखिए, अगला प्रश्न देखिए आठ नंबर। तो ये रहा हमारा खूबसूरत सा प्रश्न आठ नंबर, जो कि आप लोग देख सकते हैं। देखिए आठ नंबर प्रश्न हमारे यहाँ पर है, देखिए आठ नंबर प्रश्न है चार हज़ार नौ सौ, सिंपल। देखिए यहाँ पर जो है हमारा उनचास, उनचास हमारे किसका वर्ग में है, सत्तर सत्तर उनचास सात होता है, और डबल जीरो का एक जीरो बढ़ जाएगा यानी सत्तर, इसका वर्गमूल कितना आएगा सत्तर। बताइए सत्तर कौन सा ऑप्शन में है, सत्तर हमारा बी वाला ऑप्शन में है, तो बोलिए बी वाला सही है। अगला प्रश्न देखिए, अगला प्रश्न नौ नंबर देखिए, नौ नंबर देखिए हमारे यहाँ पर कितना है, सात हज़ार सात सौ चौवालीस, सात हज़ार सात सौ चौवालीस है, ठीक है। इसका आपको क्या करने वाला है, वर्गमूल निकालने बोला, तो वर्गमूल फटाक से निकाल दीजिए, आपको मैंने सिखाया, जोड़ा बनाइए सबसे पहले। सतहत्तर देखिए किसी का वर्ग में है क्या, नहीं है, तो उससे कम किसका वर्ग में, आठी आठी कितना होता है चौंसठ, नौ नौ में कितना होगा इक्यासी, इक्यासी तो बड़ा होगा ऐसे, तो अठी अठी आप लोग चौंसठ ले लीजिए, आठ में ले लेंगे हम लोग, आठी अठी कितना हो जाएगा चौंसठ हो जाएगा। यहाँ पर जो लिखे उसी को जोड़ेंगे, आठ आठ कितना हो जाएगा सोलह, और इसे सतहत्तर से चौंसठ घटा दीजिए तो सात से चार गया कितना बचा तीन बचा, और सात से छः गया तो कितना बचा एक बचा, डबल यहाँ पर दो जोड़ा में उतरेगा यानी कि इधर चौवालीस उतर गया। अब सोलह के बगल में आप क्या रखिएगा, जैसे मान लीजिए हम सोलह के बगल में आठ रखेंगे, तो आठ रखेंगे तो आठ से गुना कर, देखिए आप लोग यहाँ पर, आप लोग यहाँ पर कुछ भी रखिएगा तो उसी से आपको गुना करना होगा, देखना होगा कि इतना हमारा आ रहा है कि नहीं। यदि आप लोग आठ रखिएगा तो हमारा कितना आएगा अट्ठी अट्ठी चौंसठ, हाथ मेरा कितना छः रहा, ठीक है, आठ छः कितना होगा अड़तालीस, अड़तालीस और इधर हमारा कितना था छः था, अड़तालीस और छः कितना हो जाएगा जोड़ लीजिए, अड़तालीस और छः चौदह, और इधर कितना हो गया चौवन हो गया, चौवन के कितना उतरेगा चार, हाथ में कितना रहा पाँच रहा, आठ एकम आठ, आठ पाँच कितना हो जाएगा तेरह, देखिए हमारा आ रहा है एक हज़ार तीन सौ चौवालीस, तो यानी कि आपको यहाँ पर आठ लिखना होगा, तो यहाँ भी आठ लिखिएगा तो हमारा कितना आ जाएगा इतना आ जाएगा। अब ये तो हमारा घटा दीजिएगा तो यहाँ कट जाएगा सब, यानी कि इसका वर्ग, इसका वर्गमूल कितना आएगा अट्ठासी आएगा। तो आपको यहाँ पर सिंपल पता चल गया कि सात हज़ार सात सौ चौवालीस का हमारा जो है वर्गमूल कितना आने वाला है, अट्ठासी आने वाला है, जो कि आप लोग ऑप्शन नंबर बी यहाँ पर देख सकते हैं हमारा। चलिए अगला देखिए यहाँ पर दस नंबर प्रश्न, ये रहा नीचे वाला दस, दस नंबर प्रश्न। दस नंबर प्रश्न तो बहुत ईजी है। यहाँ पर हमारा है आठ हज़ार एक सौ इसका वर्गमूल पूछा गया है, ठीक है। तो इक्यासी का सबसे पहले बोलिए, नौ नाम इक्यासी तो नौ होता है, क्योंकि नौ का, नौ का वर्ग कितना होता है इक्यासी होता है, तो सिंपल आपको नौ ये लिखे डबल जो डबल जीरो तो एगो जीरो बैठा दीजिए तो नब्बे हो गया। तो यहाँ पर जो हमारा कौन सा ऑप्शन हो जाएगा, ऑप्शन नंबर बी जो है हमारे क्या हो जाएगा बिल्कुल सही हो जाएगा, ऑप्शन नंबर बी यहाँ पर क्या है हमारा सही है। चलिए अगला प्रश्न देखिए ग्यारह नंबर, ग्यारह नंबर प्रश्न भी बहुत ईजी है। यहाँ पर हमारे क्या बोला गया है दो सौ छप्पन बटा चार सौ इकचालीस है, और दो सौ छप्पन तो आपको पता है कि सोलह, इस दो सौ छप्पन, दो सौ वर्गमूल निकालने बोला है, ठीक है। तो दो सौ छप्पन जो है किसका वर्ग में है, सोलह के वर्ग में है, और एक चार सौ इकचालीस, चार सौ इकचालीस इक्कीस का वर्ग में आता है, बहुत आसान। ये तो हमारा हो गया सोलह बटे इक्कीस हो गया, ठीक है। जब आप लोग, जब आप लोग यहाँ पर सोलह का वर्ग कीजिएगा तो कितना आएगा दो सौ छप्पन आएगा, और यहाँ इक्कीस का वर्ग आप लोग कीजिएगा तो आगे चार सौ इकचालीस, जो कि यहाँ पर आप लोग देख सकते हैं। ऐसे आप लोग बना भी सकते हैं वर्गमूल, निकाल भी सकते हैं, इतना ही आने वाला है। चलिए अगला प्रश्न देखिए, अगला प्रश्न हमारे क्या है, अगला प्रश्न हमारा बारह नंबर, और बारह नंबर प्रश्न हमारा कहा गया है कि तीन दशमलव पाँच, ये कहा गया है, इसका आपको क्या पूछा है, वर्ग, वर्ग होगा, इसका वर्ग कितना होगा, तीन दशमलव पाँच है, है ना। तो चलिए सिंपली आप लोग तीन दशमलव पाँच का इसका आपको वर्ग निकालना है, बहुत आसान है, ध्यान से आप लोग निकालिए। देखिए ये हमारा है तीन दशमलव पाँच, इसका हमारा पूछा गया, क्या पूछा गया, वर्ग, वो इसका वर्ग, अच्छा वर्ग पूछा गया, वर्ग पूछा गया, वर्ग मतलब क्या होता है, इसका स्क्वायर होता है। तो सिंपल आपको निकाल तीन दशमलव पाँच है, इसका वर्ग निकाल दीजिए, मतलब इसका स्क्वायर कर दीजिए, है ना। तो तीन दशमलव पाँच और सिंपल आप लोग यहाँ पर फिर से गुना कर दीजिए तीन दशमलव पाँच, तो आप लोग इसे गुना कीजिए, पच्चीस पच्चीस हो जाएगा, हाथ में कितना रहा, दो रहा, ठीक है, जो आपकी आप लोग यहाँ पर देख सकते हैं, ठीक है, पच्चीस पच्चीस हो गया, हाथ में कितना रहा, दो रहा, और पाँच तिया पंद्रह, पंद्रह और दो कितना होगा, सोलह सत्रह हो गया। और इधर हमारा गुना का चिन्ह उतर जाएगा, पाँच तिया पंद्रह के पाँच हाथ में रहा, एक तीन तिया नौ और एक दस का जीरो, मतलब दस का दस उधर जाएगा, इधर हो गया पाँच, इधर हो गया पाँच और सात को आप लोग जोड़ दीजिए, तो इधर कितना हो जाएगा, बारह का दो हाथ में रहेगा, एक, एक और एक कितना हो जाएगा, दो हो जाएगा, इधर एक हो जाएगा। और देखिए यहाँ पर दशमलव के बाद एक अंक, यहाँ पर भी दशमलव के बाद एक अंक, मतलब टोटल मिला के दो अंक, दो गो अंक इधर खिसका दीजिए तो हमारे कितना आएगा, बारह दशमलव दो पाँच आएगा। बताइए बारह दशमलव दो पाँच कौन सा ऑप्शन में है, बारह दशमलव दो पाँच आपको ऑप्शन नंबर, ऑप्शन नंबर किस में दिख रहा है, ऑप्शन नंबर ए में दिख रहा है, तो बोलिए ए वाला ऑप्शन बिल्कुल सही है हमारा। समझ में आ रहा है आपको। चलिए अब हम लोग यहाँ पर अगला प्रश्न को देखते हैं, अगला प्रश्न हमारा तेरह नंबर को देख लेते हैं। चलिए अब देखिए आप लोग तेरह नंबर प्रश्न, तो ये रहा हमारा तेरह नंबर प्रश्न, और यहाँ पर सिंपल आपसे पूछा गया कि ग्यारह का वर्ग होगा, वर्ग मतलब क्या है, ग्यारह का वर्ग पूछा गया है, ठीक है। तो ग्यारह का वर्ग आप लोग सिंपल ग्यारह का वर्ग निकाल दीजिए, ग्यारह का वर्ग कितना होगा, मतलब ग्यारह गुना ग्यारह, ग्यारह का वर्ग इधर हो जाएगा हमारा एक सौ इक्कीस। बोलिए कौन सा ऑप्शन में है, ऑप्शन नंबर ए में है, तो ए वाला ऑप्शन हमारा क्या हो जाएगा यहाँ पर बिल्कुल सही हो जाएगा। चलो अगला प्रश्न देखिए चौदह नंबर, तो ये रहा चौदह नंबर प्रश्न, और आप लोग यहाँ पर बता सकते हैं तेरह का वर्ग, बहुत आसान, तेरह का वर्ग कितना होता है, तेरह गुना तेरह, मतलब तेरह का स्क्वायर कितना हो जाएगा, बहुत ईजी, एक सौ, एक सौ उनहत्तर हो जाएगा, यानी कि यहाँ पर जो है हमारा ऑप्शन नंबर ए यहाँ पर बिल्कुल सही हो जाएगा, तो आपको यह वाला पता चल गया। चलिए पंद्रह नंबर देखिए, पंद्रह नंबर हमारा है सोलह का वर्ग पूछा गया, तो बताइए सोलह का स्क्वायर कीजिएगा आप लोग, सोलह का स्क्वायर कर दीजिएगा तो हमारे यहाँ पर कितना आने वाले है, सोलह गुना सोलह कीजिएगा, सोलह गुना सोलह कर दीजिए, तो सिंपल यहाँ पर गुना कीजिएगा तो आएगा हमारा दो सौ छप्पन। बोलिए कौन सा ऑप्शन में है, ऑप्शन नंबर बी हमारा कर दे सही, ऑप्शन नंबर बी हमारा बिल्कुल सही है। अगला प्रश्न देखिए सोलह नंबर, तो सोलह नंबर यहाँ पर पूछा गया साठ का वर्ग, क्या पूछा गया, साठ का वर्ग, यानी कि साठ का स्क्वायर साठ गुना साठ, छः छः कितना हो जाएगा, छत्तीस हो जाएगा, डबल जीरो उतर जाएगा। बोलिए तीन हज़ार छः सौ कौन सा ऑप्शन में है, ऑप्शन नंबर बी हमारा क्या हो जाएगा, इसका सही हो जाएगा, ऑप्शन नंबर बी यहाँ पर क्या हो जाएगा हमारा, इसका सही हो जाएगा, जो कि आप लोग यहाँ पर देख सकते हैं, ठीक है। चलिए अगला प्रश्न को देखते हैं हम लोग। अगला प्रश्न देखिए सत्रह नंबर, और सत्रह नंबर यहाँ पर है चौबीस का वर्ग पूछा गया, चौबीस का वर्ग, तो सिंपली आप लोग चौबीस का स्क्वायर कर दीजिए, मतलब चौबीस गुना चौबीस कर दीजिए, तो चौबीस गुना चौबीस आप लोग कीजिएगा तो हमारा आएगा पाँच सौ छिहत्तर, कितना आएगा पाँच सौ छिहत्तर। बोलिए कौन सा ऑप्शन में है, ऑप्शन नंबर सी, देखिए धड़ाधड़ बन रहा है क्वेश्चन सब। ऑप्शन नंबर सी हमारे क्या हो जाएगा, सही हो जाएगा। इसलिए आपको मैं कहता हूँ तीस तक कम से कम आप लोग वर्ग याद रखिएगा, एक से लेकर के तीस तक आप लोग वर्ग याद रखिए। इतना यदि आप लोग याद रखते हैं तो परीक्षा में जो आप लोग बनाने में आसानी होगा, नहीं तो आपको गुना गुना कर करके देखना होगा। चलिए अगला प्रश्न देखिए अठारह नंबर। अठारह नंबर हमारा बहुत अच्छा प्रश्न है। तो ये आप लोग अब यहाँ पर अठारह नंबर को देख सकते हैं। और अठारह नंबर प्रश्न हमारे यहाँ पर देखिए हमारा है कि एक पाइथागोरस त्रिक होगा, ठीक है, पाइथागोरस त्रिक होगा। और आपको पता है पाइथागोरस त्रिक का सूत्र आपको पता है two M, M square minus one और एम स्क्वायर प्लस वन, ये आपको पता है यहाँ पर पाइथागोरस का। देखिए यदि परीक्षा में आपसे पूछेगा, दो ही प्रश्न यहाँ पर ज़्यादा इंपॉर्टेंट बनता है जो कि आपको मैं यहाँ पर बताता हूँ, आपके किताब से है, ठीक है। देखिए पाइथागोरस त्रिक, देखिए पाइथागोरस त्रिक बहुत ईजी है, बस आप लोग एक बार यहाँ पर देख लीजिएगा। अभी यहाँ पर देखिए हमारा यहाँ पर आपको मैं डायरेक्ट बताता हूँ, यदि हमारा आठ होगा, आठ रहे तो पंद्रह और सत्रह होगा, ठीक है। और यदि हमारे यहाँ पर पाँच रहे, क्या रहे, पाँच रहे तो बारह और तेरह होगा। बस आपको ये याद रख लीजिए अभी तत्काल के लिए, ठीक है। तो यहाँ पर हमारा पाइथागोरस त्रिक जो है, यहाँ पर हमारा क्या हो जाएगा, बहुत अच्छा अच्छा प्रश्न है। तो यहाँ पर जो अभी हमारा क्या हो जाएगा, अठारह नंबर का ए वाला ऑप्शन हमारा क्या होगा, सही हो जाएगा, यानी कि पाँच, बारह और तेरह। उन्नीस नंबर प्रश्न देखिए नीचे में हमारे यहाँ पर उन्नीस नंबर प्रश्न है। और यहाँ पर हमारे क्या बोला गया है, एक सम संख्या का वर्ग सर्वदा संख्या होती है। एक सम संख्या का वर्ग, जैसे कि सम संख्या हमारे क्या हो गया, सम संख्या में क्या होता है, जो हमारे क्या हो, दो से जो पूरा पूरा क्या हो, पूर्णतः हमारा विभाजित हो, उसे हम लोग क्या कहते हैं यहाँ पर सम संख्या कहते हैं, ठीक है। तो सम संख्या यहाँ पर आपको पता है जो दो से पूरा पूरा विभाजित हो। तो यदि आप लोग सम संख्या चार रखिए, चार का आप लोग वर्ग कीजिए तो चार का वर्ग कितना होगा, सोलह, और सोलह भी क्या होगा, एक सम संख्या होगा। मतलब यदि आप लोग सम संख्या का वर्ग कीजिएगा तो सर्वदा क्या होगा, एक सम संख्या ही आएगा। क्या आएगा, सम संख्या ही आएगा। यहाँ पर कौन सा ऑप्शन हो जाएगा, ऑप्शन नंबर ए यहाँ पर जो हमारे क्या हो जाएगा, बिल्कुल सही हो जाएगा। चलिए अब देखिए यहाँ पर बीस नंबर प्रश्न। अब आप लोग यहाँ पर बीस नंबर प्रश्न को देख सकते हैं। देखिए बीस नंबर हमारा प्रश्न बोला गया है कि यहाँ पर बोला गया तिरपन का स्क्वायर और चौवन का स्क्वायर, यही बोला गया है, ठीक है। मतलब तिरपन का वर्ग और चौवन के वर्ग, इसके बीच में जो है कितनी प्राकृतिक संख्या ये बताइए। देखिए इसका सुन, सुंदर सा हमारा सूत्र होता है, इसका आप लोग सूत्र याद रखिएगा टू एन, क्या रखिएगा, टू एन रखिएगा, ठीक है। और एन का वैल्यू क्या बैठाइएगा, तो एन का वैल्यू आपको बैठाना प्रथम वाला जो संख्या है ना, इसी को एन मान लीजिए, यानी कि हमारे हो जाएगा टू गुना तिरपन, तो कितना हो जाएगा, गुना कर दीजिए, तीन दो छः हो गया और पाँच दो दस और एक, पाँच दो दस हो गया, हाथ में तो कुछ नहीं था, मतलब कितना आया एक सौ छः, कितना आया एक सौ छः। देखिए आपको मैं किताब बता दूँ, किताब में दिखा देता हूँ। देखिए यही वाला प्रश्न आपका उदाहरण पाँच में आपको मिल जाएगा आपकी किताब में, ठीक है। तो यही वाला, यही मतलब कि प्रश्न जो है, यही वाला हमारा प्रश्न है, तिरपन का वर्ग और चौवन के वर्ग के बीच कितनी है, तो ये निकालिएगा टू एन लगा के डायरेक्ट, एन हमारे जो पहली वाला जो है ना यही वाला, इसी को एन मान के, एन मान के बैठा दीजिएगा तो हमारा इसको गुना करने से एक सौ छः, ठीक है। तो इस प्रकार से यहाँ पर ये वाला भी प्रश्न आपका जो है हल हो गया। बीस नंबर का हमारा कौन सा ऑप्शन हो जाएगा, बीस नंबर का जो है हमारा ऑप्शन नंबर ए हो जाएगा, जो कि यहाँ पर क्या है एक सौ छः है, जो कि आप लोग देख सकते हैं ये वाला ऑप्शन, ठीक है। क्या लिखा है एक सौ छः, ये वाला आंसर का आंसर होगा। अगला प्रश्न को देख लेते हैं। अगला प्रश्न देखिए यहाँ पर इक्कीस नंबर, इक्कीस नंबर हमारा प्रश्न बोला गया रूट अंडर ये हमारा दिया है नब्बे हज़ार, ठीक है। इसका हमें क्या बोला गया, मान कितना होगा, मतलब सिंपल आप लोग इसका क्या कीजिए, वर्गमूल निकाल दीजिए, रूट में वर्गमूल निकाल दीजिए, ठीक है। तो यहाँ पर देखिए वर्गमूल निकालने का सिंपल तरीका, ये वाला देखिए हमारा नौ है तो नौ का कितना होता है, पहले आप इतने इठो बता दीजिए, तीन हो जाएगा। और यहाँ पर जोड़ा बना दीजिए इसका, तो एक जीरो यहाँ उतर गया, एक जीरो यहाँ उतर गया, मतलब कितना हुआ तीन सौ। बताइए तीन सौ कौन सा ऑप्शन में है, ऑप्शन नंबर बी यहाँ पर क्या हो जाएगा हमारा, इक्कीस नंबर का बी वाला ऑप्शन में तीन सौ लिखा, ये हमारा सही हो जाएगा। अगला प्रश्न देखिए बाईस नंबर, और बाईस नंबर प्रश्न हमारा है कि यहाँ पर इसका वर्गमूल पूछा है रूट अंडर छः सौ छिहत्तर का, ठीक है। छः सौ छिहत्तर का वर्गमूल पूछा गया आपको, तो मैंने अभी बताया कि इसका कैसे करके निकाला जाता है। यहाँ पर लिखिएगा छः सौ छिहत्तर, इसका आप लोग यहाँ पर वर्गमूल निकाल दीजिएगा, जोड़ा बनाइएगा, ठीक है। जब दो को जोड़ा इधर इकल्ले बच गया, तो देखिए छः जो है किसी के वर्ग में है क्या, दो के वर्ग में चार आता है और तीन के वर्ग में नौ आता है, मतलब ये तो क्या हो गया, छः से तो बड़ा हो गया नौ, मतलब आपको दो के वर्ग में लेना होगा, दो के वर्ग में आप लीजिएगा, यहाँ पर कितना होगा चार, कितना बचेगा दो बच जाएगा घटाने से, इधर आप लोग जोड़ दीजिएगा चार हो जाएगा। अब बताइए चार के बगल में आप क्या, मतलब कि ये पहले उतार लीजिए, यहाँ पर छिहत्तर है, ठीक है, छिहत्तर उतरेगा। अब आप लोग यहाँ पर बताइए कि यहाँ पर जो हमारा कितना दो आया, इसको जोड़ने से कितना चार आया, चार के बगल में आप क्या रखिएगा कि गुना करने से दो सौ छिहत्तर आ जाए। यदि आप लोग चार के बगल में छः रखते हैं, चार के बाद छः रखते हैं, छः से गुना करते हैं, तो छः से जब आप लोग इसे गुना कीजिए तो कितना आएगा हमारा दो सौ तिहत्तर, दो सौ छिहत्तर, दो सौ छिहत्तर आ जाएगा। यानी कि छः बैठाने से हमारा आ जा रहा है, इधर आप लोग जोड़ लीजिएगा, छः बैठाने से आ जा रहा है हमारा, है ना। और ये हमारे क्या हो जाएगा, कट जाएगा, मतलब इसका वर्गमूल कितना आएगा छब्बीस। अब बताइए छब्बीस कौन सा ऑप्शन में है, छब्बीस पहला वाला ऑप्शन हमारे क्या हो जाएगा यहाँ पर, ये वाला ऑप्शन में छब्बीस लिखा, ये हमारे क्या हो जाएगा यहाँ पर सही हो जाएगा, ठीक है। पहला वाला ऑप्शन यहाँ पर जो हमारे बिल्कुल क्या है सही। तो इस प्रकार से आप लोग यहाँ पर बाईस गो प्रश्न था अभी हमारा, बाईस प्रश्न मैंने बहुत ही अच्छे तरीके से बताने प्रयत्न किया। आपको यह वीडियो कैसा लगा आप हमें कमेंट के माध्यम से बता सकते हैं। बस तब अभी इस वीडियो में इतना ही, मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।